Hello everyone, तो आज के टॉपिक में मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ बियर्ड ड्रैगन के बारे में। गाइस, bearded ड्रैगन इंडिया का ही नहीं वर्ल्ड का सबसे पॉपुलर पेट है। जैसे बॉल पाइथन है उसी तरह से बियर्डेड ड्रैगन है। अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपके लिए बियर्डेड ड्रैगन बेस्ट है, और अगर आप एक सेकेंड टाइम लिजर्ड ओनर हैं तो आपके लिए इग्वाना बेस्ट रहेगी। फिर तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, गाइस वीडियो को लाइक कर दिया करो। आप लोग लाइक नहीं करते हो, वीडियो को देख के चले जाते हो। इससे अगर आप लाइक करोगे वीडियो को, मुझे भी थोड़ा मोटिवेट मिलेगा कि मैं आगे वीडियो बना सकूँ। तो बस मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में करें, कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछा करें, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। बात करते हैं हम इसकी availability, behaviour, size, sexual maturity, life span, food, substrate, temperature, basking temperature, humidity level and last में मैं बात करूँगा इसके इंक्लोजर के बारे में। बात करता हूँ मैं इसकी अवेलेबिलिटी के बारे में, तो ये ऑस्ट्रेलिया के डेजर्ट एरिया में पाया जाता है। बात करूँ इसके बिहेवियर के बारे में, गाइस ये ईजी टू हैंडल है और अगर आप एक बेबी लाते हो, उसको रेस करते हो तो ये बहुत ही अच्छे टेम्ड होंगे आपके। और इसमें काफ़ी सारे मॉर्फ आते हैं, यूनिक मॉर्फ्स, ठीक है। तो उस पर मैं एक जल्दी ही सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अब करता हूँ मैं इसके साइज़ के बारे में, तो गाइस बियर्डेड ड्रैगन का साइज़ 18 से लेकर के 24 इंच तक का होता है। बात करूँ इसकी सेक्सुअल मैच्योरिटी के बारे में, गाइस इसकी सेक्सुअल मैच्योरिटी 1 से लेकर के 2 साल तक के बीच आ जाती है। बात करूँ मैं इसके लाइफ स्पैन के बारे में, गाइस कैप्टिविटी में इसका लाइफ स्पैन 8 से लेकर के 15 साल तक देखा गया है, बट वाइल्ड में इनका लाइफ स्पैन 8 से लेकर के 12 साल तक जाता है। बात करता हूँ मैं इसके फूड के बारे में, तो आप ये फूड में आप इन्हें super worms, meal worms, roaches दे सकते हैं जब ये बेबी हों। फिर जैसे जैसे इनका साइज़ बड़ा होगा आपको इन्हें स्विच करना होगा मील वॉर्म्स, सुपर वॉर्म्स से लेके वेजिटेबल्स पर, क्योंकि बियर्डेड ड्रैगन ओमनीवरस होते हैं तो ये दोनों खाते हैं। लेकिन ये ज़्यादातर जब ये छोटे होते हैं तब इन्हें नॉनवेज ज़्यादा खाना पसंद होता है। जैसे जैसे इनका साइज़ बढ़ेगा फिर ये आपका इन्हें स्विच करना होगा। और बात करता हूँ मैं सबस्ट्रेट के बारे में, तो आप गाइस सबस्ट्रेट के तौर पर आप कोकोपीट प्लस मिट्टी का मिक्स करके आप इसके इंक्लोजर में बिछा सकते हैं <clears throat> और वहाँ पर आप स्प्रे कर दी ताकि ह्यूमिडिटी मेंटेन रहे। बात करूँ मैं इसके टेम्परेचर के बारे में, गाइस बियर्ड ड्रैगन का जो टेम्परेचर होता है वो होता है 75 फ़ारेनहाइट से लेकर के 85 फ़ारेनहाइट तक। बात करूँ उसके बास्किंग टेम्परेचर के बारे में, तो इसका बास्किंग टेम्परेचर होता है 88 से लेकर के 100 फ़ारेनहाइट तक। बात करूँ मैं इसके ह्यूमिडिटी लेवल के बारे में, गाइस इसका ह्यूमिडिटी लेवल 30 से लेकर के 50 तक होता है। और बात करूँ मैं लास्ट में इसके इंक्लोजर के बारे में, तो गाइस आपके इंक्लोजर के बारे में थोड़ा डिटेल में बताता हूँ। आपको उसके इंक्लोजर में क्या क्या चीज़ रखनी है। पहला आपको हाइडिंग प्लेस रखना है, दूसरा आपको एक ड्रिफ्ट वुड लगानी है जिसके ऊपर जा कर के बैठ सके। खासकर जब ये बेबी हो तो इन्हें आपका हीट लेना बहुत पसंद है। यूवी बल्ब के नीचे आप एक ड्रिफ्ट वुड बिछा दें और उसके ऊपर जा कर के ये आप देखेंगे तो थोड़ी देर बाद ये वहाँ पर ड्रिफ्ट वुड के ऊपर जाके बैठ जाएगा और यूवी लाइट लेगा, ठीक है। और दूसरी तीसरी बात, आपका दूसरी बात यह है, आपको इसमें वाटर डिश रखनी है, हर टाइम रखनी है, ठीक है। इसे हमेशा साफ़ पानी चाहिए होता है। चौथी बात आपका, ये शेडिंग बहुत तेज़ी से करते हैं, ठीक है। और पांचवी बात, ये ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होते गाइस, ठीक है। bearded dragons बहुत फ्रेंडली होते हैं, लेकिन हाँ, अगर आप इन्हें मीटिंग के टाइम पे डिस्टर्ब करेंगे तो हाँ, ये एग्रेसिव हो जाएंगे, बिल्कुल हो जाएंगे। ठीक है, इस वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।